डेट आज तीन नवंबर 2021 ये सब टॉपिक कवर करेंगे इस क्लास में। फ़र्स्ट टॉपिक है Punjab to conserve Indus river dolphin. ये है इंडस रिवर डॉल्फिन। ये इंडस नदी है जो सिंधु नदी हिंदी में बोलते हैं उसको, इंडस रिवर भी बोलते हैं। तो ये इंडस रिवर में पाई जाती है। इसको कंजर्व करने के लिए पंजाब ने कुछ मेजर्स लिए हैं, इसलिए न्यूज़ में आई है। पंजाब की जो वाइल्ड लाइफ रिजर्वेशन विंग है, मतलब जो वाइल्ड लाइफ जंगलों को बचाने के लिए काम करती है फॉरेस्ट डिपार्टमेंट वाले, उन्होंने इसको प्रोटेक्ट करने के लिए कुछ स्टेप उठाए हैं कि इसके जो नेचुरल हैबिटेट है जहाँ पे पाई जाती है को उसको बचाया जाएगा। तो इंडस डॉल्फिन है क्या? देखो ये इंडस रिवर में पाई जाती है और ये आईयूसीएन की जो लिस्ट है, आईयूसीएन क्या है? International Union for Conservation of Nature. ये इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है। इसमें देखो बहुत सारी गवर्नमेंट और नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन यानी कि एनजीओ टाइप इसमें पार्टिसिपेट करती है दोनों। इसका जो हेडक्वार्टर है वो स्विट्जरलैंड के ग्लैंड में है। स्विट्जरलैंड एक कंट्री है यूरोप में भाई साहब, उसमें एक सिटी है ग्लैंड नाम की, वहां पे हेडक्वार्टर है। 1948 में इसको बनाया था जूलियन हेक्सले नाम के आदमी ने। और डिटेल में इसके बारे में जानना है तो आप देखो इन्वायरमेंट की प्लेलिस्ट में जाके लेक्चर देख सकते हो इसके बारे में। आईयूसीएन साइट्स और सीएमएस का एक लेक्चर मिल जाएगा आपको आठ दस मिनट का। और आईयूसीएन से upsc कई बार क्वेश्चन पूछ भी चुकी है। इसकी नाइन लिस्ट होती हैं, उनमें से ये एंडेंजर्ड लिस्ट में क्लासीफाई की गई है इंडस रिवर डॉल्फिन को। एंडेंजर्ड कैटेगरी याद रखनी है आपको। इंडस रिवर डॉल्फिन को स्टेट एक्वाटिक एनिमल पंजाब ने डिक्लेयर कर दिया था 2019 में। पंजाब का जो राजकीय एक्वाटिक एनिमल है, जो मतलब राज्य के पानी वाला पशु है, वो इंडस रिवर डॉल्फिन है। ये कहाँ पाई जाती है? इंडिया में भी और पाकिस्तान में भी, क्योंकि इंडिया में भी बहती है इंडस रिवर और पाकिस्तान में भी। 2007 में देखो इस इंडस रिवर के कुछ डॉल्फिन के कुछ रेमनेंट अवशेष मिले थे पंजाब की हरीके वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में। पंजाब में एक फॉरेस्ट एरिया है जिसको डिक्लेयर कर रखा है हरीके वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, वहां पे मिले थे। यहाँ पे ब्यास रिवर भी बहती है, ब्यास नदी। ये देखो ब्लाइंड होती है जो इंडस रिवर है, इंडस रिवर डॉल्फिन है, जो डॉल्फिन की बात कर रहे हैं, ये अंधी होती है, इसे दिखाई नहीं देता। ये नेविगेट करती है, कैसे कम्युनिकेट करती है, फिर एक आवाज निकालती है, आवाज के थ्रू ये तो मतलब फिश वगैरह जो आवाज सुनती है, जो फिश वगैरह को जो खाती है, प्रॉन को, कैट फिश, कार्प को जो खाती है, प्रे करती है, मतलब शिकार करती है, उनका हंट करती है, उन्हें खाती है ये, लेकिन अंधी होती है, इसके दिखाई नहीं देता। एक चीज आपको होमवर्क दे देता हूँ जरा सा, देखो मैं भी बता सकता हूँ आपको, लेकिन आपको ये होमवर्क करना है। ब्यास रिवर कहाँ से निकलती है, कहाँ गिरती है और कितने स्टेट में बहती है, ये आपको देखना है। एक तो गूगल पे सर्च कर लेना, मिल जाएगा, और नोट्स में लिखना है। दूसरा, इंडस रिवर कहाँ से निकलती है, कहाँ गिरती है, कहाँ कहाँ से होके गुजरती है, और इंडस रिवर की मेन मेन ट्राइब्यूटरी यानी कि सहायक नदियाँ कौन सी है जो इसमें आके मिल जाती हैं। ट्राइब्यूटरी नदी आपको याद करनी है इसमें, और कहाँ से निकलती है, और सबसे बड़ी इसकी ट्राइब्यूटरी रिवर कौन सी है, ये कई बार पूछा है। देखो इस बार भी पूछा है आपके upsc के प्रीलिम 2020 में कि इंडस रिवर की सबसे बड़ी ट्राइब्यूटरी, मेजर ट्राइब्यूटरी कौन सी है, तो वो पूछा है। वो मैं आपको आंसर नहीं बताऊंगा, वो आप कमेंट सेक्शन में बताना गूगल पे सर्च करके।
नेक्स्ट टॉपिक है Strait of Hormuz. Strait of Hormuz, देखो स्टेट क्या होता है, स्टेट को हिंदी में बोलते हैं जल संधि। जैसे कोई नैरो वाटर चैनल है, ये वाटर चैनल है और दो बड़े वाटर चैनल को जॉइंट करता है, जोड़ता है। A narrow water channel, a narrow water body which connect two larger body of water, उसे बोलते हैं किसको, स्टेट बोलेंगे। ये बीच वाले को जो पानी की जल संधि मतलब पानी का ये एरिया है, यहाँ पानी बह रहा है और ये भी पानी की बॉडी है, यहाँ भी पानी, तो इसको बोलेंगे बीच वाले को स्टेट। ये स्टेट ऑफ हॉर्म्यूज अभी न्यूज में है। कहाँ पे है ये स्टेट ऑफ हॉर्म्यूज? ये देखो भाई साहब, ये पहले वर्ल्ड मैप देखो आप, ये वाला यहाँ पे वर्ल्ड मैप देख रहे हो, ये अपना हिंदुस्तान है और ये वाला एरिया यूएई, ओमान, ये ईरान, ये वाली स्टेट ऑफ हॉर्म्यूज है, ये वाले बीच में, इनके बीच में। अभी हम इस मैप में देखेंगे दूसरे वाले में, ये देखो यहाँ पे ये वाला एरिया देख रहे हैं हम यहाँ पे, ये वाला, ये ओमान है यहाँ पे, और ये छोटा सा एरिया ना, ये ये ओमान का ही है, ये कंट्री है यूएई, यूनाइटेड अरब अमीरात। लेकिन इसके ऊपर देखो ये अलग से दिखाई दे रहा होगा आपको छोटा वाला एरिया, बीच में लाइन है, तो ये वाला एरिया ओमान का ही है। तो ये यहाँ ओमान है एक तरफ और एक तरफ है ईरान कंट्री। ओमान और ईरान को सेपरेट करती है ये, ये वाली है स्टेट ऑफ हॉर्म्यूज। और कौन सी दो बड़ी वाटर बॉडीज को कनेक्ट करती है? गल्फ ऑफ ओमान को और पर्शियन गल्फ को। पर्शियन गल्फ को देखो द गल्फ भी बोलते हैं, द गल्फ, सिर्फ द गल्फ बोलते हैं या पर्शियन गल्फ। तो ये नाम याद रखने हैं आपको। और कौन कौन सी कंट्री को अलग करती है? ओमान और ईरान को अलग करती है। और कनेक्ट कौन को करती है? Persian Gulf, Gulf of Oman को, या फिर यहाँ बोल सकते हो अरेबियन सी भी तो है यहाँ, ये अरेबियन सी है, अरेबियन सी को कनेक्ट करती है, या बोल सकते हो गल्फ और इंडियन ओशन को, क्योंकि ये इंडियन ओशन का ही पार्ट है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है, कौन सी कंट्री से अलग करती है और कहाँ कहाँ पे ये मिलती है, ये सब कुछ हमने देख लिया, यही लिखा, पॉज करके आप पढ़ लेना। और ये स्टेट है जो 33 किलोमीटर की चौड़ी है, 33 किलोमीटर चौड़ी है, यानी कि 21 माइल्स। नेक्स्ट है डेंगू फीवर। डेंगू फीवर अभी न्यूज में है रिसेंटली, क्योंकि पंजाब में देखो 2016 से 2019 में, मतलब इतने का डेटा देखे 2016 से अब तक का डेटा, 2019-20 तक का डेटा, लगभग सोलह हजार एक सौ उनतीस केस डेंगू के आए हैं सामने पंजाब में। तो ये केसेस आए हैं, कब आते हैं ये डेंगू के केसेस? डेंगू आप सबको पता है एक बीमारी है भाई साहब, डेंगू मच्छर काटने से होता है, वो मच्छर का नाम भी हम पढ़ेंगे क्या है, एडिस इजिप्टी नाम का मच्छर है। ये डिसीज है, सीजनल पैटर्न ज़्यादा है इसका। ये जो मानसून आता है ना जून से सितंबर के बीच में, उस टाइम में देखो पानी इधर उधर भरा रहता है, उस टाइम पे मच्छर ज़्यादा पनपते हैं, ज़्यादा पैदा होते हैं, यानी कि जून से लेके जुलाई से लेके नवंबर तक इस एरिया में देखो डेंगू, मतलब इस, इस टाइम में डेंगू के केस बहुत ज़्यादा आते हैं।
मेजर रीजन क्या है इस डेंगू की आउटब्रेक का, कि इतने ज़्यादा जो डेंगू के केसेज आते हैं, इसका क्या मेजर कारण है, रीजन क्या है? एक तो मॉस्किटो का जो ब्रीडिंग है वो रिड्यूस नहीं हो रही है, कम नहीं हो रही है, और इसके कंट्रोल के जो मेजर्स लिए जाते हैं, देखो इंडोर स्पेस स्प्रे नहीं की जाती। जैसे आपने देखा होगा बहुत सारे शहर से बड़े बड़े सिटीज़ होते हैं, जैसे दिल्ली है कैपिटल इंडिया की, तो उसमें क्या है स्प्रे करते हैं डेंगू को मारने के लिए धुआँ वगैरह का, लेकिन वो क्या है बाहर बाहर से स्प्रे की जाती है, घरों के अंदर बहुत की तो जाती है लेकिन कोने कोने तक नहीं पहुंच पाता फिर भी, यानी कि इनएडुकेट है, होती तो है लेकिन अन इनसफिशियंट है, पर्याप्त नहीं है ये। तो ये मेजर कारण है। एक तो इसके कंट्रोल के जो मेजर्स हैं वो इग्नोर कर दिए जाते हैं। तो डेंगू क्या है, कैसे होता है, ये है भाई साहब डेंगू का मच्छर, देखा ही होगा आपने कभी ना कभी। तो ये डेंगू वायरस ट्रांसमिट कौन करता है, एडिज इजिप्टी नाम का ये मॉस्किटो है, मच्छर है, ये करता है। एडिज इजिप्टी नाम है इसका, इजिप्टी और लिख लो इसमें इजिप्टी, एडिज इजिप्टी नाम का मच्छर। और एक बात याद रखनी है, सिर्फ फीमेल मच्छर ही खून चूसती है और वो फैलाती है, मेल मच्छर नहीं काटता है। और ये सिर्फ दिन में ही काटता है भाई साहब, दिन में ही काटेगा, और ये 400 मीटर ऊंचाई तक उड़ सकता है और दिन में काटता है। रात में क्या करता है, सोता होगा भाई साहब, आपकी तरह निशाचर थोड़ी नहीं है, रात को दो दो तीन तीन बजे तक फोन में लगा रहेगा, रेस्ट भी तो चाहिए बंदे को। देखो ये यूजुअली जो रिजल्ट है, जब काटता है डेंगू मच्छर तो बीमारी जो होती है इससे माइल्ड इलनेस होती है, मतलब हल्की बीमारी होती है, लेकिन कभी-कभी सीवियर डेंगू इन्फेक्शन भी हो जाता है, जिसकी वजह से बहुत तेज बुखार और दर्द पूरी बॉडी में हो सकता है, और प्लेटलेट्स घट जाती हैं, आपको पता है बॉडी में प्लेटलेट्स ब्लड का ही पार्ट है भाई साहब, प्लेटलेट्स वो डिक्रीज हो जाती हैं, जिसकी वजह से किसी आदमी की डेथ भी हो सकती है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के अनुसार एनुअल जो इंसिडेंट्स आते हैं, मतलब प्रत्येक साल में जो डेंगू के केसेज आते हैं, 100 से लेकर 400 मिलियन डेंगू के इन्फेक्शन आते हैं हर साल ग्लोबली। ये नोट करके रखना। देखो डेंगू मॉस्किटो जो, वो अगर टेम्परेचर 16 डिग्री से नीचे रहे तो वहां पे ये पैदा नहीं हो सकता, ब्रीड नहीं कर सकता, यानी कि वे मर जाता है और फिर पैदा भी नहीं कर सकता अपनी पॉपुलेशन। 16 डिग्री से नीचे टेम्परेचर रहेगा तो। एक वॉलबाकिया ये मेथड है, इसके मेथड को यूज करके जो पॉपुलेशन है मॉस्किटो की वो रिड्यूस की जा सकती है और इसको यूज भी किया जा सकता है, अभी किया भी जा रहा है, हमने कई बार इसको पढ़ा भी है। नेक्स्ट है rescue guide for Ganges river dolphin. देखो ऊपर हमने पढ़ा इंडस रिवर डॉल्फिन, कुछ इसी ऐसी सेम तरीके से दिखती है ये गंगेज रिवर डॉल्फिन भी। इसके बचाने के लिए कुछ मेजर्स लिए हैं अभी जल शक्ति मिनिस्ट्री ने, ये गाइडलाइंस रिलीज की हैं कि इसका बचाया जाए गंगेज रिवर डॉल्फिन को। ये गंगा रिवर है जो उसमें मिलती है और उसके आसपास की जो ट्राइब्यूटरी हैं, सहायक नदियां हैं जो, उनमें भी पाई जाती है ये। ये देखो एक डॉक्यूमेंट प्रिपेयर किया है टर्टल सर्वाइवल अलायंस ने और environment forest and climate change department है हमारा उत्तर प्रदेश का, ये उत्तर प्रदेश का एक डिपार्टमेंट है, इंडियन स्टेट है उत्तर प्रदेश, आप जानते ही हो।
उसका जो इन्वायरमेंट क्लाइमेट चेंज डिपार्टमेंट है और टर्टल सर्वाइवल अलायंस, इन दोनों ने मिलके। देखो ये तो हमारा गवर्नमेंट डिपार्टमेंट हो गया उत्तर प्रदेश का, लेकिन ये क्या है टर्टल सर्वाइवल अलायंस, ये देखो पार्टनरशिप है आईयूसीएन की। आईयूसीएन के बारे में हमने ऊपर अभी डिस्कस किया, आईयूसीएन क्या, international union for conservation of nature, तो इसकी ही एक पार्टनरशिप है, ये मान लो बहुत सारी इसमें भी ऑर्गेनाइजेशन आके मिलके पार्टनरशिप बनाई है टर्टल, टर्टल को बचाने के लिए। टर्टल क्या है, टर्टल कछुए को बोलते हैं, कछुआ, तो टर्टल को बचाने के लिए बनाई थी। लेकिन ये और भी जो स्पीसीज हैं एक्वाटिक स्पीसीज जो पानी में जीव पाए जाते हैं उनको बचाने के लिए काम करता है। तो इन दोनों ने मिलकर डॉक्यूमेंट तैयार किया है इस गंगेज रिवर डॉल्फिन को बचाने के लिए। जो आईयूसीएन की रेड लिस्ट है उसमें देखो ये मैनुअली इसने एक ये जो इंडोर्स किया है डॉक्यूमेंट, ये आईयूसीएन का कैटाशियन स्पेशलिस्ट ग्रुप है एक, उसने इंडोर्स किया है। तो इसकी आईयूसीएन में क्या कैटेगरी है ये भी देख लेते हैं। और नेशनल एक्वाटिक एनिमल डिक्लेयर किया हुआ है इसको, मतलब हमारा जो राष्ट्र है पानी वाला पशु है वो कौन है, गंगेज रिवर डॉल्फिन। और देखो इसके बारे में ऑलरेडी यूपीएससी पूछ चुकी है कई बार, गंगेज रिवर डॉल्फिन के बारे में दो तीन बार क्वेश्चन पूछा भाई साहब, इसलिए इंपॉर्टेंट है। और ये भी जैसे इंडस रिवर डॉल्फिन भी आईयूसीएन की लिस्ट में एंडेंजर्ड कैटेगरी में थी और ये भी एंडेंजर्ड कैटेगरी में आती है। हमारा एक 1972 का मोस्ट इंपॉर्टेंट एक्ट है भाई साहब, इससे लगभग हर साल लगभग क्वेश्चन आता है, लगभग तीन चार साल लगातार आया है। 2020 में शायद क्वेश्चन नहीं पूछा है इससे, लेकिन पूछा भाई साहब इसके अंदर जो जंगली जानवर मेंशन किए हैं इनडायरेक्टली पूछा है, डायरेक्टली नहीं पूछा 2020 में, इनडायरेक्टली कई क्वेश्चन पूछे हैं। तो Indian wild life protection act है 1972 का, उसमें इसके छह लिस्ट हैं, schedule one two three four five six नाम से। इसके शेड्यूल वन में मेंशन है ये गंगेज रिवर डॉल्फिन। और जो साइट्स है, साइट्स भी एक ऑर्गेनाइजेशन है जैसे आईयूसीएन है, ये भी कंजर्व करती है इन, मतलब इंटरनेशनली स्पीसीज को, फोना की या फ्लोरा की। फोना का मतलब है जंगली जानवर, एनिमल्स वगैरह, फ्लोरा का मतलब है ट्री ऑन प्लांट यानी कि पेड़ पौधे, सबको बचाने का कंजर्व करने का ये काम करती है। फुल फॉर्म है convention on international trade in endangered species of wild life, wild fauna and flora. इसकी तीन लिस्ट है, लिस्ट का नाम है appendix one two three. Appendix one में आता है ये गंगेज रिवर डॉल्फिन। देखो जो इनकी पहली लिस्ट में आते हैं ना, उन्हें हाईएस्ट प्रोटेक्शन दी जाती है, कंजर्वेशन उनका बहुत ज़्यादा फोकस किया जाता है कंजर्वेशन पे। ये स्पीसीज है जो लगभग इसकी पॉपुलेशन इंडियन सब कॉन्टिनेंट में चार हजार के लगभग है गंगेज रिवर डॉल्फिन की। और देखो ये केवल फ्रेश वाटर में ही जी सकती है, ये खारे पानी में नहीं जी सकती, नमकीन वाटर में यानी कि समुद्र में जाके नहीं रह सकती, तो ये नदियों में ही रहती है बस। इसको थ्रेट किससे थ्रेट है भाई साहब, इसको देखो जो इंडियन गवर्नमेंट कैनाल वगैरह नहर वगैरह बना रही है, और इसमें देखो आसपास नहर जब बना रही है बोट नाव वगैरह भी जाती हैं, तो इनसे टकरा जाती हैं, एक्सीडेंट हो जाता है इनका, तब भी ये मर जाते हैं, इनको नुकसान हो जाता है भाई साहब। ये प्रोटेक्शन डॉल्फिन नाम का प्रोजेक्ट चलाया हुआ है अंडर वाटर फ्रेंड्स करके, कि जो हमारे अंडर वाटर फ्रेंड है, पानी के अंदर जो हमारे दोस्त रहते हैं, दोस्त कौन, ये डॉल्फिन मछली वगैरह, इनको बचाने के लिए ये दस साल का प्रोजेक्ट बनाया हुआ है।
टेन ईयर का प्रोजेक्ट। इसमें रिवर या सी डॉल्फिन है, जो समुद्र में पाई जाती है डॉल्फिन, समुद्र में भी पाई जाती है भाई साहब, और रिवर में पाई जाती है। देखो गंगेज रिवर जो है, गंगेज रिवर डॉल्फिन, ये तो रिवर में पाई जाती है फ्रेश वाटर, लेकिन बहुत सारी ऐसी भी तो है साल्ट वाटर डॉल्फिन। तो इन दोनों को बचाने के लिए ये दस साल का ये प्रोजेक्ट चलाया हुआ है, इनको बचाने के लिए, कंजर्व करने के लिए। देखो सारा यही है, आप एक बार पॉज करके एक सौ पढ़ लेना, यहाँ पे दिया हुआ है। देखो गंगेज रिवर डॉल्फिन को ऑफिशियली डिस्कवर किया गया था 1801 में, 1801 में ढूंढा गया था इसको, और ये can only live in fresh water. ये हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि केवल सादा पानी यानी कि स्वच्छ पानी में ही रह सकती है, फ्रेश वाटर में ये। नेक्स्ट टॉपिक है बेसिक कंट्रीज। देखो बेसिक कंट्रीज ये चार कंट्रीज का ग्रुप है। ये चार कंट्रीज कौन कौन सी आती है इसमें? एक चाइना, इंडिया, साउथ अफ्रीका और ब्राजील, ये चार कंट्री हैं इसमें। 2009 में बना था, इन चारों ने एक साथ मिलकर एक एग्रीमेंट किया, समझौता, और तब इस ग्रुप को बनाया था। ये इंडस्ट्रियलाइज्ड कंट्रीज हैं, ये Brazil, South Africa, India, China. Four countries ये चाहती हैं, क्यों बनाया था? इसलिए बनाया था टारगेट कि जो कोपनहेगन क्लाइमेट समिट हुआ था, देखो जो U N F C C C, भाई साहब ये इतनी इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है, ये सालों साल न्यूज में नहीं रहती, दिनों दिन न्यूज में, हर साल, हर दिन, हर दिन न्यूज में रहती है, और हम भी इसे रोज डिस्कस करते हैं। इसलिए स्पेशल लेक्चर बना हुआ है इन्वायरमेंट की प्लेलिस्ट में कि U N F C C है क्या। तो आपने नहीं देखा अभी तक तो वो देख लेना आप, अगर देख चुके हैं तो नोट्स बनाए हुए हैं तो अपने नोट्स रिवाइज करना, अगर नहीं बनाए तो वो एक बार देख के वीडियो वो नोट्स बना सकते हो आप, तो वो फिर, फिर बार बार रिवाइज करो, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मेंस में तो भाई साहब हर बार क्वेश्चन आता है, आपको ये कोटेशन करना ही पड़ता है, क्योंकि ये ग्रीन हाउस गैस को घटाने की बात करता है, और ग्रीन हाउस गैस हम बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं क्या है, जैसे सी ओ टू है, सी एच फोर है यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन है, नाइट्रस ऑक्साइड है, वाटर वेपर है, हाइड्रोफ्लोरोकार्बन है। इन गैसों को घटाने की काम करता है, क्योंकि ये ग्लोबल वार्मिंग करती हैं, अर्थ का टेम्परेचर बढ़ाती हैं, जिसकी वजह से ग्लेशियर पिघल जाते हैं और समुद्र का लेवल बढ़ जाता है, बहुत सारे आइलैंड नेशन डूब सकते हैं। तो ये कोपनहेगन में एक क्लाइमेट समिट हुआ था, यूएनएफसीसी की एक मीटिंग हुई थी, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी, उसमें कुछ ये टारगेट रखे थे कि ग्रीन हाउस गैस को घटाना है। तो इसको ही जॉइंटली इंप्लीमेंट करने के लिए ये कंट्री सामने आई कि डेवलप्ड नेशन से ये कहेंगी भाई साहब आप स्टेप लो, कम से कम ये जो कंट्रीज को सपोर्ट करो, डेवलपिंग कंट्रीज को, और ग्रीन हाउस गैस को कम करने का स्टेप लो। तो एक तरह से जियोपॉलिटिकल अलायंस है, चाइना ने इनिशिएट किया था, और ये जो यूनाइटेड स्टेट के साथ मिलके कोपनहेगन अकॉर्ड को इंप्लीमेंट करने का काम कराते हैं ये कंट्री मिलके। तो बस ये, ये इमिशन रिडक्शन करना, क्लाइमेट और एड मनी मतलब इकट्ठा करना, ये सब कुछ इसका काम है। नेक्स्ट टॉपिक है डेयरी सहकार स्कीम। डेयरी सहकार स्कीम देखो अभी रिसेंटली लॉन्च की है ये मिनिस्ट्री ऑफ कोऑपरेटिव ने।
ये देखो डेयरी सहकार स्कीम है जो फाइनेंशियल सपोर्ट कौन देगा इसके लिए, मतलब पैसा कौन देगा इंप्लीमेंट करने के लिए, एनसीडीसी। ये क्या है एनसीडीसी? ये है national cooperative, national cooperative development, national cooperative development corporation, ऐसा कुछ इसका नाम है। ये मिनिस्ट्री ऑफ कोऑपरेटिव है ना, ये एक बार गूगल पे आप सर्च करना एनसीडीसी के बारे में। एनसीडीसी है क्या? वैसे 1963 में बनाई गई थी ये, 1963 में। और मिनिस्ट्री ऑफ कोऑपरेटिव है जो हमारी अलग मंत्रालय बना हुआ है अभी, मिनिस्ट्री ऑफ कोऑपरेटिव, सहायक मंत्रालय, सहकारी मंत्रालय, सहकारिता मंत्रालय बोलते हैं हिंदी में, सहकारिता। तो मिनिस्ट्री ऑफ कोऑपरेटिव के अंदर काम करती है, नेशनल कोऑपरेटिव डिपार्टमेंट करके है ये। तो ये जो है कॉपरेशन, कोऑपरेटिव, ये इसे फाइनेंशियल सपोर्ट देगी। इसका मेन काम क्या है? देखो डेयरी का मतलब है दूध से मतलब काम है, यानी कि दूध का प्रोडक्शन बढ़ाना है। बोविन डेवलपमेंट यानी कि जो गाय भैंस दूध देती हैं उनका प्रोडक्टिविटी बढ़ानी है, इसके लिए काम किया जाएगा। यानी कि मिल्क से रिलेटेड जितने भी काम है, चाहे प्रोसेसिंग का, क्वालिटी अश्योरेंस का, वैल्यू एडिशन का, branding, packaging, marketing, transportation, storage और मिल्क या मिल्क प्रोडक्ट, ये सब काम को सपोर्ट किया जाएगा। यानी कि जो फार्मर की इनकम डबल करने का जो टारगेट है इंडिया का, उसका ऑब्जेक्टिव है, जो टारगेट है, लक्ष्य है, उसको अचीव करने में फायदा करेगा। और जो हमारा आत्मनिर्भर भारत है उसको भी प्रमोट करेगा। तो ये सारे यूनियन टेरिटरी इंडिया में, स्टेट्स वगैरह में सब में इंप्लीमेंट किया जाएगा। और देखो जो सी एस आर मैकेनिज्म है, इसको भी, इसके द्वारा भी इसको इंकरेज किया जा सकता है। सी एस आर क्या है? कोऑपरेटिव सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी। देखो जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं उनका जो कुछ सर्टेन प्रॉफिट अगर ज़्यादा है साल का, तो पिछले तीन साल का एवरेज है उसका टू परसेंट इन्हें लोगों की भलाई के लिए, वेलफेयर के लिए खर्च करना पड़ता है। तो ये भाई साहब अपना सी एस आर जो रुपया है ये सी एस आर में देने वाले हैं जो कंपनी, वो डेयरी, ये डेयरी वाले जो सहकारिया, डेयरी सहकार स्कीम है इसको प्रमोट करने के लिए भी दे सकते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है bottom trawling and associated issues. देखो ये मछली पकड़ने की एक टेक्निक है बॉटम ट्रॉलिंग, जीएस पेपर थ्री के लिए इंपॉर्टेंट है हमारे। इंडियन हाई कमिश्नर ने अभी कोलंबो को यानी कि श्रीलंका को ये कहा है कि भाई साहब जो ये आपकी पाक स्टेट के आसपास जो fisherman, Indian fisherman bottom trawling को यूज करते हैं टेक्निक को, मछली पकड़ने के लिए बॉटम, बॉटम ट्रॉलिंग को यूज करते हैं इस टेक्निक को, कि इसको हम जल्दी से खत्म करेंगे, ये अश्योरेंस दिलाई है इंडियन हाई कमिश्नर ने। भाई साहब ऑफिसर होते हैं इंडियन हाई कमिश्नर, जैसे आप आईएफएस बन जाओगे, अभी तैयारी कर रहे हो इसी की, जो आप upsc की तैयारी कर रहे हो उसी में इंडियन फॉरेन सर्विस भी होती है, वो भी आप चूज कर सकते हो। उसमें फिर डेपुटेशन होती है देश के बाहर, इंडियन हाई कमिश्नर या एम्बेसडर भी बोल सकते हो आप, किसी कंट्री में एम्बेसडर बोलते हैं, किसी में हाई कमिश्नर बोलते हैं, बात एक ही है। तो ये डिप्लोमेटिक होते हैं, जैसे आपको वीज़ा बनवाना है, जैसे यूएस का यहाँ पे हाई कमिश्नर होगा या एम्बेसडर होगा, तो वो वीज़ा आप लेने के लिए अमेरिका थोड़ी ना जाओगे, यहाँ पे हमारे इंडिया में बने होंगे ऑफिस, तो वहाँ अप्लाई करोगे आप जाके। ऐसे ही इंडिया में आना चाहता कोई श्रीलंका में, श्रीलंका से, श्रीलंका से इंडिया में आना चाहता है, यूएसए से आना चाहता है, तो यूएसए में इंडिया के अधिकारी होंगे ना, उन्हीं को बोलते हैं एम्बेसडर या हाई कमिश्नर। श्रीलंका में तो हाई कमिश्नर बोल देते हैं। तो ये इंडिया के जो मतलब एक तरह से प्रमोट करने का काम करते हैं, इंडिया और दूसरी कंट्री का कोऑपरेशन बढ़ाने का काम करते हैं ये ऑफिसर। तो इसने ही बोला है कि जो बॉटम ट्रॉलिंग की टेक्निक यूज होती है, ये पाक स्टेट है, यहाँ पे इंडिया और श्रीलंका के बीच में पाक स्टेट, स्टेट क्या है हमने ऊपर अभी जाना था, स्टेट जल संधि, तो यहाँ पे बॉटम ट्रॉलिंग का यूज करते हैं इंडियन फिशरमैन। इशू क्या है देखो, 2016 से 2019, मतलब 2016, 2010 से लेकर 2016 के बीच में ये इंडिया ने कई बार, दो बार एग्री किया है कि हम ये बॉटम ट्रॉलिंग की जो टेक्निक है इसको हम प्रैक्टिस को एंड करेंगे और नई टेक्निक का यूज करेंगे। तो इशू क्या है इससे बॉटम ट्रॉलिंग को यूज करने का? देखो भाई साहब, ये बॉटम ट्रॉलिंग ऐसी टेक्निक है, इस फिगर में देखो आप, इसमें ऐसा जाल फेंकते हैं, जो मछली पकड़ने वाले लोग हैं ऐसा जाल फेंकते हैं, बहुत ही भारी होता है ये, नीचे तक चला जाता है बॉटम तक। और देखो ये जब मछली पकड़ के लेके आता है नीचे तक, अब जब ऊपर आएगा देखो जितने मछली के अलावा जो भी जीव जंतु और भी रहते हैं यहाँ पे आसपास पानी में, उन सबको लेके आ जाता, सब भाई साहब मर जाते हैं। यानी कि जो यहाँ पे आसपास पानी में बायोडाइवर्सिटी है उसको नुकसान हो जाता होता है, यानी कि जो यहाँ बायोडाइवर्सिटी है, जैव विविधता है, उसको नुकसान होता है। तो इसी वजह से भाई साहब ये बॉटम ट्रॉलिंग बहुत ही बेकार टेक्निक है, मछली के साथ साथ और बाकी सारे जीव जंतुओं को मार देता है। तो बॉटम ट्रॉलिंग इसलिए ये हटाने की बात की जाती है। तो यहाँ जो पाक बे के आसपास श्रीलंका और तमिलनाडु गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट मिलके ये मैरीन कंजर्वेशन एफर्ट चलाते हैं ताकि यहाँ पे जो जीव जंतु उनको बचाया जा सके। तो इसका कोई विकल्प हो सकता है? बिल्कुल है। बॉटम ट्रॉलिंग की जगह जगह गवर्नमेंट प्रमोट कर रही है डीप सी फिशिंग। ये क्या है? ये देखो, जैसे डीप सी फिटिंग फिशिंग में क्या होता है कि डीप में जाके, पानी में थोड़ा गहरा जाके 30 मीटर तक जाके फिशिंग करें, वहां पे कुछ ऐसी देखो इस तरह की बोट दी जाती है, इसमें बोट दी जाती है इस तरह की, बोट का मतलब नाव दी जाती है लोगों को, ऐसी डिजाइन होती है, वो डीप फिशिंग कर सकते हैं ओशियन में डीपर जाके। अब वो डीपर जाएंगे, मान लो ये ओशियन है, यहाँ ये सरफेस है, यहाँ जाके डीप में चली जाएगी बोट नीचे तक, यहाँ से फिशिंग कर लेंगे और जो मछलियाँ बस उनको पकड़ के ले आएंगे। बाकी ऐसा नहीं होगा कि वो मछली के साथ साथ और जंगली जानवर जो मतलब जीव जंतु हो उनको नुकसान हो, इसमें ये नुकसान नहीं होगा, यानी कि नो इकोलॉजिकल डैमेज, कोई भी भाई साहब इकोलॉजिकल नुकसान नहीं होगा, डैमेज नहीं होगा इसकी वजह से। 30 मीटर गहरे तक ये पकड़ सकते हैं मछली डेप्थ ऑफ वाटर में जाके। तो इसके गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के जो पाक बे स्कीम चलाई है, एक पाक बे स्कीम 2017 में लॉन्च की थी ब्लू रिवॉल्यूशन प्रोग्राम के अंदर ही। ब्लू रिवॉल्यूशन प्रोग्राम है कि मछली उत्पादन को हमारे इंडिया में ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाना और जो मछली उत्पादन करते हैं जो किसान, उनकी इनकम को बढ़ाना, ये ब्लू रिवॉल्यूशन है। ये स्कीम में देखो यूनियन और स्टेट गवर्नमेंट दोनों मिलके सहायता करती हैं और फाइनेंस दोनों मिलके करती हैं, पैसा दोनों मिलके लगाती हैं। जो बॉटम ट्रॉलिंग, जो बॉटम ट्रॉलिंग स्कीम है, मतलब बॉटम ट्रॉलिंग टेक्निक को इसे एंड करने के लिए, हटाने के लिए गवर्नमेंट ने देखो 2000 वेसल ऐसी दी हैं डीप सी फिशिंग करने के लिए, ऐसी बोट दी है लोगों को, ताकि बॉटम जो ट्रॉलिंग है उसको छोड़ा जाए और लोगों को जागरूक किया जाए, भाई साहब इससे नुकसान होता है, आप ये वेसल लो। नेक्स्ट टॉपिक है climate vulnerability index release by sieve.
ये सी ई ई डब्ल्यू एक ऑर्गेनाइजेशन है, इन्वायरमेंटल थिंक टैंक है, ये हमारे prelims और जीएस पेपर थ्री के लिए इंपॉर्टेंट है। अभी इसने देखो, इसकी फुल फॉर्म है सी ई डब्ल्यू की, council on energy environment and water. इसने ये क्लाइमेट वनरेबिलिटी इंडेक्स या क्लाइमेट वनरेबिलिटी असेसमेंट बोल लो, एक ही बात है, ये अभी इंडेक्स रिलीज की है। इसमें इंडिया की 640 डिस्ट्रिक्ट को एनालाइज किया है, चार छह सौ चालीस जिले को, 640 डिस्ट्रिक्ट को देखा है कि कितने वनरेबल है। वनरेबल का मतलब है भाई साहब किसी को कोई नुकसान होने वाला है, कमजोर है कोई चीज, उसको नुकसान होने वाला है। किससे? एक्सट्रीम वेदर इवेंट से, जैसे साइक्लोन, चक्रवात, फ्लड, बाढ़, हीट वेव्स आ जाएं, ड्रॉट, सूखा पड़ जाए, तो इनसे कितनी डिस्ट्रिक्ट को नुकसान है और कितना, ये सब कुछ इसमें बताया है। इसमें यह पाया है कि सबसे ज़्यादा एक्सट्रीम क्लाइमेट इवेंट से कौन-कौन से स्टेट वनरेबल हैं, मतलब किन-किन को ज़्यादा नुकसान हो सकता है। सबसे ज़्यादा असम को हो सकता है, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटक, बिहार, ये मोस्ट वनरेबल हैं जिनको क्लाइमेट इवेंट से, जैसे फ्लड से, इनको बाढ़ से बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है, क्लाइमेट चेंज जैसे ही होगा और हो रहा है, और अभी भी बहुत ज़्यादा बाढ़ आती है इन एरियाज में, ड्रॉट, सूखा, साइक्लोन, इनसे इंडिया के जो मोस्ट क्लाइमेट वनरेबल डिस्ट्रिक्ट है, जो डिस्ट्रिक्ट, वो असम में है दो डिस्ट्रिक्ट, एक तो धेमाजी और नागांव। खम्मम डिस्ट्रिक्ट है तेलंगाना में, गजपति उड़ीसा में, विजयनगरम में आंध्र प्रदेश में, महाराष्ट्र में सांगली और तमिलनाडु में चेन्नई। इनको बहुत ज़्यादा नुकसान है इन एक्सट्रीम वेदर इवेंट से। और देखो 80% से ज़्यादा जो इंडियंस हैं वो ऐसी डिस्ट्रिक्ट्स में रहते हैं जो क्लाइमेट रिस्क पे हैं, यानी कि उनमें खतरा है भाई साहब लोगों की जान को। और सबसे ज़्यादा जो एरिया की बात करें वो नॉर्थ ईस्टर्न जो स्टेट है हमारे, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट हमारे इंडिया के, उनको ज़्यादा नुकसान है। यहाँ पे जो स्टेट है भाई साहब असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, ये नॉर्थ ईस्ट के जो स्टेट है, नागालैंड, मणिपुर, इनको ज़्यादा नुकसान है एक्सट्रीम वेदर इवेंट से, ये याद रखना है। नेक्स्ट टॉपिक है कोवोवैक्स। कोवोवैक्स एक कोरोना की वैक्सीन है, इसे कौन डेवलप कर रहा है? ये दो कंपनी है, एक है नोवावैक्स इंक नाम की कंपनी है और सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया। इनको देखो इंडोनेशिया में इसको बेचने के लिए इमरजेंसी यूज के लिए अभी परमिशन मिल गई है, तो ये बनाएगी और ये इंडोनेशिया में सप्लाई करेगी। कोवोवैक्स नाम से वैक्सीन का नाम होगा कोवोवैक्स, और जो कंपनी बना रही है दो मिलके, सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया है हमारा इंस्टीट्यूट है, दूसरी कंपनी है नोवावैक्स इंक। नेक्स्ट टॉपिक है इटिको पक्का टॉयज। टॉयज का मतलब जानते हो आप, खिलौना। खिलौना एक, ये लकड़ी से बनने वाला खिलौना है, ये इसमें कोई भी टॉक्सिक पेंट यूज नहीं होता। जैसे जो खिलौने खरीदते हो ना प्लास्टिक के, लोहे के, उनमें पेंट यूज होता है जो बहुत ही टॉक्सिक जहरीला होता है। अगर बच्चे उसको चाट लेते हैं ना जीभ से, तो बच्चों को नुकसान हो जाता है भाई साहब उससे। लेकिन बहुत कम लोगों को पता होता है विलेज एरियाज में, ऐसे एरियाज में तो बहुत ज़्यादा अवेयरनेस नहीं होती लोगों में। और इसमें देखो जो डाई यूज की जाती है रंगने के लिए, वो नेचुरल डाई होती है। देखो ये है ट्रेडिशनल वुडन टॉयज, ये साउथ इंडिया में मेनली बनाए जाते हैं, ये लकड़ी के बने हुए हैं खिलौने।
ये इटिकोपक्का विलेज है सदर्न इंडिया में, आंध्र प्रदेश में, वहीं पे ये ज़्यादा फेमस है इटिकोपक्का विलेज। लेकिन और सारे एरियाज में भी बनाए जाते हैं, लेकिन नाम इनका जो इटिकोपक्का है वो गांव का नाम है इटिकोपक्का, इसलिए इन टॉयज को भी बोलते हैं इटिकोपक्का टॉयज। ये नेचुरल डाइज यूज होती है और सेफ है बिल्कुल बच्चों के लिए। यही थे आज के टॉपिक।